Hello friends, cool mummy channel में आपका स्वागत है। आज मैं शेयर कर रही हूँ lahenga saree, जो कि देखने में बहुत ही खूबसूरत लगता है। इसके लिए हम लिए हैं आंचल के लिए लहरिया प्रिंट में सवा दो मीटर का फैब्रिक लिया हुआ है और इसमें जो हमें बॉर्डर लगानी है वो बॉर्डर के लिए आपकी जो मर्ज़ी है वो आप ले सकते हैं। फिर इसमें हम मेन फैब्रिक लिए हैं, चार मीटर की है, जिसमें कि ये कमर में लपेटने के साथ में इसमें प्लेट्स बनाया जाएगा। और ये पिंक कलर की मैं ली हूँ ब्लाउज़ के लिए और साथ में ये है बॉर्डर के लिए फैब्रिक, जो कि मैं दो मीटर की फैब्रिक ली हुई हूँ। अब फ्रेंड्स, मेन फैब्रिक के रॉन्ग साइड से हम इसमें बॉर्डर लगाना चालू करेंगे। तो बॉर्डर की जो चौड़ाई है मैं तीन इंच की ली हुई हूँ और जो कि स्टिचिंग के बाद इसमें दो इंच का बॉर्डर तैयार होगा। और तो इसमें चौड़ाई हम तीन इंच की लेंगे और इसकी लंबाई जो है वो साड़ी की जितनी लंबाई है उतनी लेंगे। तो साड़ी की लंबाई के लिए हम चार मीटर का कपड़ा लिए हुए हैं, उसमें हम दो साइड में लगाएँगे, एक तो नीचे और दूसरे जो है साइड की ओर लगाएँगे और दो साइड जो है वो हमें नहीं लगानी है। अब फ्रेंड्स, इस बॉर्डर को लगाने के लिए हमें मेन फैब्रिक के रॉन्ग साइड में रखना होगा, जो कि बॉर्डर को राइट साइड और मेन फैब्रिक का रॉन्ग साइड होना चाहिए। फिर फ्रेंड्स, बहुत ही सावधानी से इसमें हमें कोने के लिए इस तरह से मोड़ना है। फ्रेंड्स, अगर कोना सही बनेगा तो इसका लुक भी बहुत ही खूबसूरत आएगा। अगर कोने में गलती हो जाएगी बनाने में तो फिर इसके लुक में भी कमी हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, वैसे तो कड़े कपड़े में कोना बनाना बहुत ही आसान हो जाता है और इस तरह से हम दो साइड में बॉर्डर लगा लिए हैं, एक नीचे की ओर और दूसरा साइड की ओर। जहां हमें कमर में पहले अंदर दबानी है उस साइड में नहीं लगाएंगे, जिधर प्लेट्स बनेगा उधर बाहर की ओर हमें ये बॉर्डर लगानी है। अब फ्रेंड्स, इसे हम सीधी तरफ पलट लेंगे और सीधी तरफ पलटने के लिए इसमें हमें ज़्यादा फिनिशिंग देने के लिए या तो आयरन कर लीजिए या फिर अपनी उंगलियों से इसमें प्रेस करते हुए इसमें चाप सिलाई दीजिए। पर फ्रेंड्स, कोने के टाइम में आपको विशेष ध्यान रखना है कि कोना बिगड़े ना। इसके लिए आप स्क्रू ड्राइवर की सहायता से आप इस तरह से उसका कोना बनाइए और बहुत ही आसानी से कोना जिस तरह से फोल्ड हो रहा है आपको वैसे ही फोल्ड करना है और ये ऑटोमेटिक ही ये कोना बहुत ही खूबसूरती से तैयार हो जाता है। तो इस तरह से फ्रेंड्स हम दोनों ही साइड में चाप सिलाई कर देंगे।
चाप सिलाई करने के बाद अब हम इसे इसकी दूसरी तरफ़ सिलाई करेंगे। दूसरी तरफ़ सिलाई करने के लिए भी हमें दूसरे साइड की ओर हाफ़ इंच दबाना है और उसके ऊपर से इस तरह से जो भी आपको लेस लगानी है, आप इस तरह से आप उस पर लेस लगाइए। आप देखिए फ्रेंड्स, ये कितना खूबसूरत लग रहा है बनने के बाद। फिर इसमें हम दो साइड में जहाँ बॉर्डर लगाए हैं, उतने ही दो साइड में हमें इसमें ये लेस लगानी है। अब फ्रेंड्स, कोने में पहुँचने के टाइम भी हमें इस तरह से कपड़े को फोल्ड करके कोना तैयार करना है। हाफ़ इंच का फोल्ड हम अंदर करेंगे और इस तरह से हम नाखून की सहायता से उसमें हम अच्छे से आयरन कर लेंगे। उसके बाद फिर इसके कोने पर आके जो लेस है उसे हम इस तरह से उसे टर्न कर देंगे और फिर जो है इसके कोने में इस तरह से हम सिलाई कर देंगे। अब फ्रेंड, जैसे हम लेस अभी तक के लगाते आए थे, बस उस तरह से उसमें आप लेस लगा लीजिए। इसे, इसकी बॉर्डर में भी हाफ़ इंच हम फोल्ड करेंगे। फोल्ड करने से जो है वो इसका धागा जो है वो निकलेगा नहीं। अगर हम फोल्ड नहीं करेंगे तो बॉर्डर का जो धागा है वो निकलने लगेगा। अब फ्रेंड्स, अब हम आंचल तैयार कर लेंगे। आंचल के लिए हम लहरिया प्रिंट में फैब्रिक लिए हुए हैं जो कि सवा दो मीटर है। तो अब इसके लिए हमें बॉर्डर लेनी है। चौड़ाई तो तीन इंच की ही रहेगी, लेकिन इसकी जो लंबाई है वो आंचल के चारों ही तरफ़ लगेगा। तो सवा दो मीटर का आपका फैब्रिक है तो आपको दोनों ही साइड में सवा दो मीटर, सवा दो मीटर की लंबी लेस लगानी होगी और बॉर्डर लगानी होगी और बाकी जो दो साइड का जो कोना है उन दोनों में भी आपको डेढ़ डेढ़ मीटर का इस तरह से आपको बॉर्डर लगाना होगा। तो इस तरह से फ्रेंड्स हम चारों ही तरफ़ में बॉर्डर हम लगा चुके हैं। अब बॉर्डर लगाने के टाइम भी हमें बहुत ही ध्यान से हमें कोना बनाना है, क्योंकि फ्रेंड्स ये कपड़ा बहुत ही सॉफ्ट है। तो सॉफ्ट कपड़े में कोना बनाना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। तो इस तरह से हम कोने की ओर विशेष ध्यान देते हुए इस तरह से हम बहुत ही सावधानी से फिनिशिंग से कोना तैयार करेंगे। अगर आपका कोना सही तैयार नहीं हुआ है तो आप कोई भी नुकीली चीज़ लेकर उसको अच्छे से पॉइंट आउट कर लीजिए। अच्छे से पॉइंट कर लेने से उसका कोना बहुत ही अच्छा तैयार होगा। फिर फ्रेंड्स इसमें हम चारों ही तरफ़ इस तरह से चाप सिलाई कर देंगे। इसमें भी जब चाप सिलाई हो जाएगी तो फिर दूसरे साइड भी इसमें इसमें हम दूसरे साइड भी हाफ़ इंच फोल्ड करते हुए इसमें भी हम लेस लगाएँगे। आप चाहें तो सेम डिज़ाइन की लेस लगाइए या फिर आपकी मर्ज़ी है तो आप दूसरी लेस भी लगाइए। लेकिन फ्रेंड्स, इसमें आपको सिलाई करते समय एक चीज़ का सावधानी रखना होगा, क्योंकि ये बहुत ही सॉफ्ट मटेरियल है, जिससे कि सिलने के टाइम में इसका जो मेन फैब्रिक है वो खिंचाता जाएगा। तो इसके लिए हमें हाफ़ इंच का अंदर फोल्ड करते हुए, बॉर्डर अंदर हाफ़ इंच फोल्ड करते हुए इसके ऊपर भी हम इसमें लेस लगा लेंगे। इस तरह से फ्रेंड्स चारों ही कोने में हमें लेस लगा लेनी है। चारों ही साइड में लेस जब लगा लेंगे तो इस, इसका लुक बहुत ही अच्छे से आ जाएगा। और फ्रेंड्स अब हमारा ये आंचल और मेन फैब्रिक दोनों ही तैयार हो चुका है। अब फ्रेंड्स हमारा दोनों फैब्रिक तैयार हो गया। अब इस मेन फैब्रिक और आंचल के पास जॉइंट करने के लिए इसे हमें, इसमें हमें एक फ्लावर लगानी है। तो जो मेन फैब्रिक है जो कि कमर में आपको दबानी है, तो ऊपर से 10 इंच छोड़ते हुए आप आंचल के एक कोने को लेते हुए आप इसे इस तरह से ट्रायंगल शेप में आपको फ्लावर के साथ में अटैच करनी है, जो कि आपका जो है आंचल जो आएगा वो लहंगा की तरह नज़र आने लगेगा। तो इस तरह से फ्रेंड्स ये देखिए, ये बहुत ही खूबसूरती से इसमें पूरी तैयारी के हो चुकी है। अब इसमें हम फ्लावर भी अटैच कर चुके हैं। अब इसमें हम आंचल में टैशल लगाएँगे। टैशल के लिए मैं ब्लू कलर का टैशल ली हुई हूँ और कुछ गोल्डन की मोतियाँ ली हुई हूँ। इसमें जितनी आपकी इच्छा है आप उतनी गोल्डन की मोतियाँ लगा लें। अब इसे सिलने के लिए हमें नीचे से नहीं सिलनी है, बल्कि हमें ऊपर से सिलाई करनी है। ऊपर से इस तरह से जब हम सिलेंगे तब वो सीधी तरफ में आने लगेगी और इस तरह से इसमें हम दो तीन बार सिलाई करके उसे गठान बाँध देंगे। और इस तरह से फ्रेंड्स आपकी जितनी इच्छा है आप उतना टसल आप आंचल की तरफ लगा सकते हैं। अब ये देखिए फ्रेंड्स, टसल पूरी तरह से आंचल में लग चुका है और देखने में काफ़ी खूबसूरत लग रहा है। और अब हमारा साड़ी जो है वो पूरी तरह से तैयार हो चुकी है और साड़ी का पूरा लुक देखिए, ये आपका हो गया ये आंचल और बॉडी।
अब पूरी तरह से ये रेडी हो चुका है और इसे हमें, ये देखिए जहाँ हम फ्लावर लगाए थे ये हमारे कमर के पास में दिखाई देगा। और फ्रेंड्स, मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको ये साड़ी पहनना बताऊंगी।
इसमें मैं ब्लाउज़ बनाई हूँ पिंक कलर की और जो कि देखने में बहुत ही खूबसूरत लग रही है। और उम्मीद है फ्रेंड्स आपको पसंद आई होगी साड़ी। Thanks for watching.